चलिए सर, पहले हम इसके ऊपर, जब लाइफ इंश्योरेंस इंक्लूड इंश्योरेंस या इंश्योरेंस इंक्लूड life insurance, जो अभी मैं बता रहा था आपको, पहले हम समझ लेते हैं करना कैसे है, फिर आगे आते हैं, ठीक है। पहले समझते हैं। चलो अब मान लेते हैं मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, ठीक है, दो एग्जांपल कराऊंगा, उसके बाद वो सारा समझ में आ जाएगा। एग्जांपल नंबर वन, मैंने कहा कि मेरा जो है इंश्योरेंस, जो इंश्योरेंस प्रीमियम है मान लो बीस हजार है। अब इसके नीचे मैं एडजस्टमेंट लिख देता हूं। मैंने कहा इंश्योरेंस प्रीमियम इंक्लूड दो हजार फॉर लाइफ इंश्योरेंस, यानी इंश्योरेंस प्रीमियम में जो दो हजार इंक्लूड है वो किस चीज का है, लाइफ इंश्योरेंस का है। अब इसका ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए, एक आपके सामने बना देते हैं ट्रेडिंग और पी एंड एल, और एक बना देते हैं आपके सामने बैलेंस शीट। ये हो गया बैलेंस शीट और ये हो गया ट्रेडिंग या पी एंड एल कह लो। सबसे पहले इंश्योरेंस आपका बीस हजार है तो पी एंड एल में डालोगे आप इंश्योरेंस, है ना, कितना लिखोगे। अब एडजस्टमेंट में पता है कि भैया दो हजार रुपए किससे रिलेटेड है, और लाइफ इंश्योरेंस क्या होता है हमारे लिए, ड्राइंग होता है। लाइफ इंश्योरेंस क्या होता है, ड्राइंग। तो इसका मतलब पी एंड एल में ये गलत लिखा हुआ है, तो इसको कैसे ठीक किया जाए, इसमें से सबसे पहले माइनस कर देंगे क्या, life insurance premium, और अब पी एंड एल में जो बचेगा कितना बचेगा, और यही क्या होगा, मान लेते हैं पहले से आपको कैपिटल अगर गिवन हो चार हजार या चालीस हजार, तो आप इसमें से क्या माइनस कर दोगे, ड्राइंग, और ड्राइंग के नाम कर दो, या फिर आप कर सकते हो एल आई पी, और कितने माइनस करोगे, तो दो एंट्री हो गई इस एडजस्टमेंट की।
देखिए, और हर एंट्री डबल जाता है, एक डेबिट एक क्रेडिट। यहाँ पे आपका डेबिट में से माइनस करने का मतलब क्रेडिट हो गया और क्रेडिट में माइनस करने का मतलब क्या हो गया, डेबिट हो गया। तो एक जगह डेबिट एक जगह क्रेडिट जाएगा। तो पहले ये वाला देखिए, इंश्योरेंस प्रीमियम में जब कुछ भी इंक्लूड होगा तो उसे कैसे करेंगे, यहाँ तक बताइए, कोई डाउट है तो समझ में आ रहा है। एक और एडजस्टमेंट देखें, मैंने बोला दो एग्जाम्पल लेंगे, उसके बाद फिर हम जो चार्ट बना रखा है उस चार्ट को समझेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक और देखिए एग्जाम्पल, मान लेते हैं मेरा इंश्योरेंस है फिर से बीस हजार और इसमें कहा इंक्लूड एडजस्टमेंट, तीन लूंगा इनफैक्ट मैं एग्जांपल, ठीक है। इसमें मैंने कहा इंश्योरेंस, इंश्योरेंस इंक्लूड रुपीस आठ हजार, या आठ की जगह पे थोड़ा सिंपल डेटा लेते हैं, आ, छह हजार, छह भी नहीं लेते हैं, आठ ही लेते हैं पहले वाले में, आठ हजार, ठीक है। इंश्योरेंस इंक्लूड आठ हजार, four life and balance, balance till इकतीस सात तीस छः, तीस छः दो हजार तेईस, ठीक है, तीस छः दो हजार तेईस। और हमारा साल जो चल रहा है ना, एक चार दो हजार बाईस से लेके इकतीस तीन दो हजार तेईस तक का हम काम सारा करने वाले हैं, ठीक है। चलिए अगेन हम दो चीजें बना लेते हैं, एक पी एंड एल और साथ के साथ एक क्या बना लेंगे हम, ट्रेडिंग, मतलब सॉरी बैलेंस शीट। ये लीजिए, ये बना लिया पी एंड एल और ये बना लिया हमने बैलेंस शीट, ठीक है। यहां तक क्लियर है। अब क्वेश्चन को हम समझते हैं। सबसे पहले इंश्योरेंस हमारा बीस हजार है तो पी एंड एल में आ जाएगा इंश्योरेंस।
है कि नहीं? अब इसमें से एलआईसी पहले माइनस, मतलब लाइफ इंश्योरेंस माइनस करोगे कितने, तो बचे कितने? और दूसरा कैपिटल मान लेते हैं मेरे पास पहले से था एक लाख, अब यहां से भी माइनस कर दोगे कितने, समझे? लेकिन इसके बाद ना डेट है, अगर हम बात करते हैं डेट की, क्या फोन, तो यहां तक तो आपको पहले भी क्वेश्चन में देखा था और अभी भी आपने देख लिया, ठीक है ना, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब पंगा आ गया सर ये तारीख का क्या दिक्कत है, ठीक है ना। तो अब तारीख के बारे में देखो, जैसे मान लो मैं आपको सा-, एक आपके सामने टाइम पूरा लाइन बना देता हूँ, और हमारा जो साल स्टार्ट हुआ है ना वो हुआ है एक चार दो हजार बाईस, और ये मान लेते हैं खत्म यहाँ हुआ है इकतीस तीन दो हजार तेईस। आपको पूरे क्वेश्चंस में ये नहीं कहा कि जो ये, ये इंश्योरेंस है वो कितने टाइम का है, बस इसने बोला कि इंश्योरेंस का जो पेमेंट है वो कहीं ना कहीं इस डेट से क्रॉस कर गया, दैट इज वो है तीस छः दो हजार तेईस। लेकिन आपको पता है कि आपको जो खर्चे दिखाने चाहिए अपने पास वो दिखाने चाहिए कहां से कहां तक के, एक साल का, सिर्फ यहां से यहां तक का, क्योंकि ट्रेडिंग पी एंड एल जो बनता है बनता है हमेशा एक साल का, लेकिन खर्चा जो है हमारे साल से एक्सीड जा रहा है। अब मुद्दे की बात आती है कि जो ये इंश्योरेंस का है खर्चा ये कितने टाइम का है। तो जब आपको इस तरीके से गिवन हो तो आप हमेशा मानेंगे ये इंश्योरेंस है एक साल का ही, जो बचा हुआ इंश्योरेंस बारह हजार है ना ये एक साल का ही है। तो सर जब ये बारह हजार रुपए एक साल का ही है तो फिर एक्स्ट्रा भी तो जा रहा है, फिर उसका क्या? अब देखना, जरूरी नहीं है कि इंश्योरेंस उसने इस डेट पे लिया हो, हो सकता है कि साल के बीच में इंश्योरेंस लिया हो, और इंश्योरेंस की किस्त जो जाती है हमेशा साल की जाती है लगभग। हो सकता है मे बी मैंने यहाँ पे एक जुलाई को इंश्योरेंस लिया हो, मैंने एक जुलाई को अपना इंश्योरेंस बिजनेस का करवा लिया था, ठीक है। और जो किस इंश्योरेंस की बात कर रहा हूं, ये बारह जनरल इंश्योरेंस इस डेट को लिया, तो यहां से लेके अगर यहां तक हम टाइम काउंट करें तो एक साल ही हो रहा है।
एनुअल। अगर मैं इस डेट पे इंश्योरेंस लूँगा और मैं एनुअल कराऊँगा तो ये तो मार्च से आगे जाएगा ही ना, मार्च तक तो एक साल हो ही नहीं सकता। इसका मतलब ये बारह हजार है बारह महीने का, लेकिन कुछ पार्ट इस बारह महीने में से कुछ महीने इस साल में जा रहे हैं और कुछ महीने हमारे अगले साल जा रहे हैं। तो अगर ध्यान से देखें तो भैया बारह हजार रुपए का जो खर्चा है उसे अगर डिवाइड बारह से कर दे तो हमें कितने महीने का मिल जाएगा, एक महीने का हिसाब। अब हम टाइम काउंट कर लेते हैं, म-, जुलाई, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, यानी यहाँ से यहाँ तक के टेन्योर को अगर देखें तो नाइन मंथ होता है, और यहाँ से यहाँ के टेन्योर को देखें तो थ्री मंथ होता है, यानी इसमें तीन महीने का प्रीपेड है। क्योंकि जब आप साल से ज्यादा पेमेंट कर देते हैं तो वो हिस्सा क्या माना जाता है आपका, प्रीपेड। तो यहाँ से तीन महीने का क्या है, तो अब इसको अगर एक महीने का है, अगर इससे मल्टीप्लाई तीन से कर दें दैट इज तीन हजार, तो ये क्या निकल गया हमारा, प्रीपेड निकल गया। तो ऐसे सिचुएशन में लेस यहाँ करोगे प्रीपेड, और यहाँ पे आप पी एंड एल में आपके रह जाएँगे टोटल, और जो तीन हजार प्रीपेड था बैलेंस शीट के एसेट्स में भी आ जाएगा प्रीपेड। देखिए समझ में आया बात आप? तो पीछे वाले में एक स्टेप आगे बढ़ गए, पीछे वाले में कोई ऐसा प्रीपेड आउटस्टैंडिंग नहीं था, सिंपल था। इस वाले के अंदर एक डेट आ गया, तो डेट की वजह से सब कुछ क्या हुआ आपका चेंज हो गया एक तरीके से। समझे यहाँ तक? तो नेक्स्ट ईयर में ही तो काउंट है तीस छह, तभी तो हम प्रीपेड कंसीडर कर रहे हैं। हाँ, तो बीस हजार दिया होता तो बी, सिर्फ लाइफ इंश्योरेंस बीस हजार, तो फिर तो जनरल इंश्योरेंस का कोई सवाल ही नहीं है, बीस हजार यहाँ आता ही नहीं, सीधा ड्राइंग से माइनस, बात ही खत्म, कोई एडजस्टमेंट ही नहीं बन रहा। ड्राइंग एडवांस कभी नहीं होता। मैंने अगर पांच लाख रुपए अपने बिजनेस से निकाला है और वो पांच लाख रुपए मैं दस साल पे अपने ऊपर खर्च करूँ, उससे मतलब नहीं है। आपके बिजनेस से पांच लाख रुपए निकल गए, ड्राइंग है, दैट्स इट। ड्राइंग में कोई टाइम फैक्टर नहीं होता, क्योंकि वो तो पहले भी बिजनेस का खर्चा नहीं और अब भी नहीं बनेगा, है ना। ये किसके ऊपर सिर्फ फैक्टर देखते हैं हम, जो बिजनेस के खर्चे के ऊपर, प्रीपेड आउटस्टैंडिंग। हाँ, इसके अंदर जो लाइफ इंश्योरेंस इसने पेड किया है आठ हजार रुपए, उसने आठ हजार रुपए बिजनेस से निकाल के पेमेंट किया है। हमें ये नहीं देखना कि वो आठ हजार एक साल का है या छह महीने का है या पंद्रह महीने का है। हमने ये देखा कि इस ड्यूरेशन में जो ये वाला साल था, इस साल के अंदर हमने आठ हजार रुपए अपने निकाल लिए हैं और आठ हजार रुपए निकालने के बाद वो ड्राइंग कहलाएगा, दैट्स इट। और इसमें कोई रोल नहीं है। अब इसके अंदर ये नहीं सोचना कि सर इसके अंदर भी तो तीन महीने का एक्स्ट्रा होगा, वो प्रीपेड नहीं है। प्रीपेड आउटस्टैंडिंग बिजनेस से रिलेटेड इनकम और खर्चे पे अप्लाई होता है, पर्सनल एक्सपेंस पे कभी भी अप्लाई नहीं होता। समझे बात आप? ठीक है, एक और पॉइंट कर लेते हैं, चलो इसी के एक और एडजस्टमेंट देखते हैं। मान लेते हैं मेरा इंश्योरेंस बीस हजार है, एडजस्टमेंट इंश्योरेंस इंक्लूड रुपीस छह हजार, ये छह की जगह पे करते हैं पांच हजार, life insurance and balance paid एक चार दो हजार बाईस टू तीस छः दो हजार तेईस। ठीक है, चलो अगेन एक ट्रेडिंग पी एंड एल बना लेते हैं। ये बन गया हमारा पी एंड एल और ये बन गया ट्रेडिंग और सॉरी बैलेंस शीट। ठीक है, सबसे पहले इंश्योरेंस बीस हजार है तो आप पी एंड एल में लिखोगे इंश्योरेंस बीस, इसमें से एल आई सी यानी एल आई पी कितना है पांच, तो माइनस कर दोगे लेस। आप यहाँ ड्राइंग भी लिख दो या एल आई पी लिख दो, आपकी इच्छा है। बचे कितने, और यहाँ पे मान लेते हैं कैपिटल हमारा सब पहले से ही है कुछ अमाउंट, ये मैं अजम्पशन ले रहा हूँ पांच लाख, और इसमें से माइनस कर देंगे हम एल आई पी पांच हजार। ये तो हमने पहले वाले पॉइंट में भी देख लिया था। अब अगली बात आती है बैलेंस इंश्योरेंस, और पिछले वाले से थोड़ा हटके डेट है यहाँ पे, यहाँ पे स्टार्टिंग से लेके एंड तक का है। अगर मैं साल को काउंट करूं, अगर मैं यहाँ पे फिर से वही टाइमलाइन बना देता हूं, ये देखो, ठीक है। सपोज मैंने कहा यहाँ पे ये जो डेट है ये है एक चार, ये जो डेट है एक चार दो हजार बाईस, और हमारा साल जो खत्म हुआ वो खत्म हुआ इकतीस तीन दो हजार तेईस, और ये डेट मैं दे देता हूं आपको तीस छः दो हजार तेईस। तीन डेट्स हैं आपके पास यहाँ।
तीन डेट्स हैं। आपका जो अकाउंटिंग चल रहा है ना सेशन, अकाउंटिंग सेशन यहाँ से लेके यहाँ तक का है, एक साल। इसके बाद ये वाला जो टाइम है ना आपका, ये सारा साल के बियॉन्ड है, जिसका टाइम बनता है थ्री मंथ और इसका टाइम बनता है आपका ट्वेल्व मंथ, है कि नहीं? अब इस बार जो मैंने इंश्योरेंस कराया है वो क्वेश्चन आपको खुद ही बता रहा है कि भैया इंश्योरेंस आपने जो लिया है वो एक चार को लिया है, यानी आपने इंश्योरेंस इस डेट पे लिया है, इस डेट पे इंश्योरेंस, और इसका पेमेंट गया है टिल 2023 तक, यानी जो इंश्योरेंस प्रीमियम इस डेट से आपने टोटल यहाँ तक का पेमेंट किया है, यही है इसका मतलब। इसका मतलब ये जो इंश्योरेंस है आपका, आपका कितना है पंद्रह हजार। ये पंद्रह हजार जो है वो बारह और तीन पंद्रह महीने का है। अब डिवाइड पंद्रह से करना होगा आपको। पिछले वाले सवाल में डिवाइड किससे किया था? क्योंकि वो इंश्योरेंस एनुअल वर्ड था, कुछ नहीं बोला हुआ, तो मान लेना जो बैलेंस इंश्योरेंस है वो है एनुअल, बारह महीने का ही है, भले ही आगे जा रहा था। लेकिन इस वाले में आपको डेट का ब्लॉकेज दे दिया कि भैया ये यहाँ से यहाँ तक का है, तो आपको कंफ्यूजन नहीं है। तो अब कितने महीने बन रहे हैं यहाँ से यहाँ तक का आपको टाइम काउंट करना होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक का टाइम काउंट करना होगा, जो कि कितने महीने बन जाते हैं हमारे, पंद्रह महीने बन जाते हैं। तो अब डिवाइड पंद्रह से करा तो कितने महीने का आ गया, एक महीने का। और हमें अभी भी पता है कि बारह महीने के बाद तीन महीने जो है वो एक्स्ट्रा है, यानी प्रीपेड है। तो अब तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन हजार अगेन क्या आ गया हमारा प्रीपेड। मैंने एग्जाम्पल ऐसा लिखा है कि पिछले और इस वाले का सेम रहे, आपको क्लियरिटी रहे, ठीक है। यहाँ से अब फिर से माइनस करेंगे लेस प्रीपेड, और दूसरा चला जाएगा हमारा बैलेंस शीट के एसेट्स में प्रीपेड इंश्योरेंस, कितने रुपए, क्लियर। यानी पिछले वाले एग्जाम्पल में बारह से डिवाइड हुआ था क्योंकि एनुअल था, और इस वाले एग्जाम्पल में कितने से डिवाइड हुआ, पंद्रह से डिवाइड हुआ। समझ में आ रहा है बात आपको? हाँ, किसमें मंथ, मंथ कैसे, जैसे कैसे क्या कह रहे हो मंथ, अठारह महीने ऐसे लिख दे। अच्छा यहाँ पे तीस छह लिखना भूल गया, ये तीस छह है, आप ऐसे कह रहे हो ना, यहाँ तीस छह है, वो मैंने लिखा नहीं, चलो तीस छह दो हजार तेईस ये बोल रहे हो ना, चलिए ये रहेगा, वो, वो मिस हो गया मेरे से, ठीक है, समझ में आया, ठीक है। अब हम इन तीनों को मिला के चार्ट बना लेते हैं कि कैसे कब कब क्या होगा, समझ रहे हो बात को? आ जाइए। अब देखिए इंश्योरेंस में क्या है, देखिए अगर आपका क्या हो लाइफ इंश्योरेंस और क्या हो आपका इंक्लूड इंश्योरेंस, ट्रायल बैलेंस में अगर गिवन होगा लाइफ इंश्योरेंस तो सीधा वो कैपिटल से माइनस हो जाएगा। किससे माइनस हो जाएगा वो, क्योंकि ड्राइंग है। और अगर सिर्फ इंश्योरेंस देता है नॉर्मल, वो कहाँ चला जाएगा आपका पी एंड एल के डेबिट में। अगर ट्रायल में है, बोलता है लाइफ इंश्योरेंस ट्रायल के अंदर, तो भैया वो ड्राइंग है। और अगर सिर्फ इंश्योरेंस बोलता है तो वो पी एंड एल में जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं अगर एडजस्टमेंट में आया तो एडजस्टमेंट में जो इंश्योरेंस है उसके ऊपर प्रीपेड आउटस्टैंडिंग आपको नॉर्मल एडजस्टमेंट करना होगा कैलकुलेट करके। प्रीपेड वैसे तो अक्सर प्रीपेड होगा, आउटस्टैंडिंग होगा नहीं, तो प्रीपेड और आउटस्टैंडिंग आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। और लाइफ प्लस जर्नल दोनों है तो first calculate life insurance and फिर जो बचेगा वो क्या रहेगा जर्नल, उसके अकॉर्डिंग एडजस्टमेंट होगा। ठीक है ना। अगर सिर्फ इंश्योरेंस है तो अगर आपका प्रीपेड हुआ इंश्योरेंस, मैं इसके अंदर से ये हटाई देता हूं आउटस्टैंडिंग प्रीपेड जो, चलो मैं बता देता हूं, इसमें नॉर्मल एडजस्टमेंट होगा, प्रीपेड वाले को प्रीपेड के हिसाब से और आउटस्टैंडिंग वाले को प्रीपेड वाले की दो एंट्री हो जाएगी, एक लेस हो जाएगा और एक चला जाएगा बैलेंस शीट के एसेट साइड। आउटस्टैंडिंग वाले की दो एंट्री हो जाएगी, एक ऐड हो जाएगा कहां पे पी एंड एल ट्रेडिंग जो भी है, और दूसरा चले जाएगा हमारा ऐड हो जाएगा यानी बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड, जो सीखा है हमने। अगर आपका दोनों चीजें इंक्लूड हो तो यहां पे दो बातें होंगी, ठीक है। अ, इसको फिर इसमें लिखने पे थोड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा, एग्जाम्पल से तो समझ में आ ही गया कि कब क्या करना है नहीं करना है। तो इसमें चार्ट में अगर बनाएं तो बन सकता तो है, लेकिन फिर वो डिटेल हो जाएगा, फिर कंफ्यूजन ना हो जाए। पहले यहाँ सिंपल समझ में आ गया तो इसमें ज्यादा कुछ करने की जरूरत है नहीं मुझे लगभग, ठीक है।